नमस्कार दोस्तों, यहाँ पे आजकल MediaTek के साथ यह कहानी क्या चल रही है, मतलब कि एक जमाने की बात करें जो MediaTek के Processor थे वो गर्म होते थे, उनके अंदर प्रॉब्लम काफी ज्यादा आती थी और लोग यहाँ पे Snapdragon के पीछे भागते थे। लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कहानी बिल्कुल उल्टी हो गई। यहाँ Snapdragon के अंदर हीटिंग हो रही है और लोग MediaTek के पीछे भाग रहे हैं। मतलब वो बात तो सही है कि MediaTek ने अपने chips ज़्यादा यहाँ पे बेच डाले और बहुत ही ज़्यादा हीलियो लेवल के और जो बजट प्रोसेसर्स होते हैं वो उन्होंने निकाल दिए, Dimensity सीरीज उन्होंने निकाल दी। लेकिन अभी भी जहाँ पे फ्लैगशिप Processor के अंदर जहाँ बाजी पहले MediaTek नहीं मार पा रही थी, जहाँ पे सिर्फ Snapdragon का बोलबाला था, वहाँ पे MediaTek ने ये चीज़ यहाँ पे खत्म कर दी। अब मतलब इसका कहानी का मतलब समझते हो आप, इसका मतलब यहाँ पे ये है कि एग्जैक्टली MediaTek वाले कुछ ऐसे Processor बना रहे हैं जो अभी के समय में qualcomm Snapdragon से ज्यादा बेटर है, मतलब फ्लैगशिप वाली लाइनअप में। इसी के बारे में थोड़ी बात करते हैं और पता लगाते हैं आखिर MediaTek के पीछे कहानी क्या चल रही है और किस तरीके से पूरी बिल्कुल ही नई Processor की लाइनअप यहाँ पे उन्होंने क्रिएट कर दी है। वीडियो अगर आप लोग को पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। देखो अभी तक क्या होता था, जो फ्लैगशिप Processor थे MediaTek के वो यहाँ पे आपको अच्छी परफॉर्मेंस देते थे, थे लेकिन हर बार पीछे रह जाते थे qualcomm Snapdragon से। लेकिन जब से Snapdragon की कहानी पिछले साल से गड़बड़ाई, जैसे Snapdragon 888 हो गया, जैसे Snapdragon 8 Gen. 1 हो गया, कहीं ना कहीं यहाँ पे हीटिंग देखने को मिल रही है और इसी का फायदा MediaTek ने उठाया। इवन बात करें MediaTek ने अपने यहाँ पे कुछ नए प्रोसेसर भी रिलीज कर दिए, Dimensity 8000 या 8100 के बारे में बात करें, ये कुछ ऐसे Processor है जो कि यहाँ पे हेड टू हेड कंपीट कर रहे हैं Snapdragon 888 से। मतलब लास्ट ईयर Snapdragon 888 आया था और 870 आया था, 870 का कोई सक्सेसर देखने को नहीं मिला। Qualcomm वाले ही Snapdragon 888 को आज भी यहाँ पे प्रोड्यूस कर रहे हैं और इसीलिए इस साल भी आपको Snapdragon 888 वाले फोन्स देखने को मिल रहे हैं। खुद ही देख सकते हो और कितने सारे फोन्स हैं मार्केट में जो Snapdragon 888 के साथ आते हैं। अब यही देखा जाए तो यार 888 की हीटिंग वगैरह हो रही थी, इस साल कुछ हीटिंग वगैरह कम करी और पता है Snapdragon 8 Gen. 1 में अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, लेकिन उसके अंदर भी हीटिंग हो रही है और वो एक महंगा Processor है तो उसको इंप्लीमेंट करने की कॉस्ट यहाँ पे काफी ज्यादा रहेगी। और यहीं पे कहानी में एंट्री होती है MediaTek Dimensity की। इधर जैसे की बात करें MediaTek Dimensity की लाइनअप देखो तो Dimensity 9000 है, वो कहीं ना कहीं 8 Gen. 1 के साथ कंपीट कर रही है और 8 Gen. 1 से थोड़ी सी उसकी बिलो उसकी परफॉर्मेंस रखी गई है। लेकिन वहीं बात करें जो एक्साइटिंग Processor लग रहे हैं वो लग रहे हैं Dimensity 8000 और 8100। इसके पता है पीछे का यहाँ पे कारण क्या बनता है, वो यहाँ पे कारण बनता है इसकी यहाँ पे परफॉर्मेंस, क्योंकि यहाँ पे Dimensity 8000 में चार कॉर्टेक्स A78 की परफॉर्मेंस कोर यूज किए गए हैं और A55 के चार एफिशिएंसी कोर यूज किए गए हैं और माली का G610 MC6 GPU यहाँ पे यूज किया गया है। और तो और ये जो Processor ये बनाया गया है TSMC की 5nm technology पे, और यहीं पे MediaTek वाले आगे निकल गए क्योंकि यहाँ पे qualcomm Snapdragon यूज कर रहा है Samsung की 4nm technology और 5nm technology, जिसके अंदर हमें पता है कि यहाँ पे हीटिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल रही है। लेकिन वहीं MediaTek ने जो TSMC की फैब्रिकेशन प्रोसेस यूज करी है, खासतौर पे 8000 8100 के लिए वो 5nm है और Dimensity 9000 के लिए फोर एन एम है, वो एफिशिएंट है यहाँ पे। और one of the key reason है कि यहाँ पे कोई भी आपको हीटिंग देखने को नहीं मिल रही। इसी के साथ ही बात करें तो क्या आप लोगों को मालूम है कि जो एप्पल है वो भी अपने जो एप्पल के ए सीरीज के बायोनिक Processor होते हैं वहां पर भी ये लोग अपनी टीएसएमसी की फैब्रिकेशन technology को यूज कर रहे हैं आज के समय में, ताकि Processor भी ठंडा रहे और स्टेबल परफॉर्मेंस भी निकाली जा सके। और शायद यही एक रीजन है कि आने वाले समय में काफी सारे फोन्स ऑलरेडी प्लान्ड है MediaTek Dimensity के Processor के साथ। मतलब Snapdragon 8 Gen 1 के बारे में बात करें तो एक अच्छा Processor है, लेकिन वो वहां पे महंगा होता है। Dimensity 9000 थोड़े कम प्राइस के अंदर आता है 8 Gen 1 से, इसलिए उसके जो Phone से थोड़े कम कीमत में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन एक एडवांटेज ये रहेगा, Dimensity 9000 आपको एक स्टेबल परफॉर्मेंस निकाल कर देगा, जबकि आज भी इस समय जो पीक परफॉर्मेंस रहती है वो आपको देखने को ज्यादा मिल रही है Snapdragon 8 Gen 1 में। लेकिन सस्टेनेबल परफॉर्मेंस और कम हीटिंग के मामले में Dimensity आगे निकल गया। मतलब यही एक रीजन है यार, वन प्लस के टेन आर के अंदर बोला जा रहा है कि Dimensity 9000 देखने को मिलेगा। ऑलरेडी Realme ने एक Phone अनाउंस कर दिया जी टी नियो 3 जैसा, जिसके अंदर Dimensity 8000 Processor 150 वॉट की चार्जिंग देखने को मिलेगी और सेम ऐसा ही Phone आपको वन प्लस की तरफ से भी देखने को मिलेगा। इवन बात की जाए तो जहां MediaTek Dimensity के Processor फ्लैगशिप में पीछे रह जाते थे दूसरे फीचर्स के मामले में, वो भी इस साल काफी अच्छे तरीके से आगे निकल रहे हैं। जैसे की बात की जाए यहाँ पे आपको इमेजिक 780 ISP देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पे सपोर्ट करता है 200 मेगापिक्सल के कैमरा को, 4K 60 FPS के HDR10 plus video recording को, AI noise reduction देखने को मिल रहा है, ISPs को इंप्लीमेंट किया गया अच्छे तरीके से। यहाँ पे आपको simultaneous dual camera HDR video recording का फीचर देखने को मिल रहा है, 5G की कैरियर एग्रीगेशन वाला अच्छा मोडेम देखने को मिल रहा है। हालांकि अभी भी यहाँ पे मिलीमीटर वेव का सपोर्ट नहीं रखा गया है। और तो और बात करें यहाँ पे आपको 4K video playback AV1 codec का साथ भी देखने को मिल रहा है। तो कुछ एक्साइटिंग फीचर्स यहाँ पे इंप्लीमेंट किए गए प्रोसेसर्स के अंदर। और इसी के साथ ही वाईफाई 6 एनहेंस्ड और ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट है। और देखा जाए तो ये काफी अच्छा कॉम्बिनेशन बना देते प्राइस टू परफॉर्मेंस और फीचर्स का, जहां पे MediaTek पहले लैक कर रही थी। और इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात है कि जहां MediaTek के जो Processor है थोड़े अपर कैटेगरी में जाएंगे, Snapdragon 888 और उससे आगे कंपीट करेंगे, ऐसे ही जो Phones जो ज़्यादा महंगे नहीं हो सकते उनके लिए भी यहाँ पे कुछ Processor है। जिसकी बात करें Dimensity 1300, ये वेल डेफिनेटली एक नया Processor देखने को मिल रहा है। और Dimensity 1300 की यहाँ पे खास बात ये रहेगी कि ये Dimensity 1200 जैसा है, लेकिन उसे थोड़ा सा स्लाइटली बेटर Processor हो जाता है, जहां पे खास तौर पे ISP related चीजों में कुछ माइनर इंप्रूवमेंट किए गए हैं। तो ये भी एक Processor है जिसके जो Phone है वो आपको देखने को मिल सकते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पे सिंपल सा है कि जो MediaTek है वो उस गेम में बहुत अच्छे तरीके से बनी हुई है। जहां बात करें बजट के अंदर हीलियो वाले Processor निकाल के 4G के अंदर एक मार्केट कैप्चर कर रखा है पंद्रह हजार रुपए के नीचे, पंद्रह से तीस हजार में Dimensity को कैप्चर कर रखा था, तो मेजोरिटी शेयर तो था। लेकिन जहां वो लैक कर रहे थे वहां उनकी पीक परफॉर्मेंस वाले अच्छे फ्लैगशिप Processor जहां पे Snapdragon ने अपना बोलबाला बना रखा है, वहां पे जो पीछे था ना, अब जो कमी है वो यहाँ पे है। और ये देख के लग रहा है जो MediaTek के वो इस रेस के अंदर Winning कर रही है, क्योंकि बहुत लंबे समय तक MediaTek के Processor में हीटिंग थी, प्रॉब्लम थी, और वो प्रॉब्लम अब जाके सॉल्व हुई है। और ये कहानी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लगती है क्योंकि पहले qualcomm वाले Processor अच्छे होते थे, उनमें हीटिंग नहीं होती थी। अब MediaTek में हीटिंग बंद हो गई है, लेकिन qualcomm Snapdragon के अंदर कहीं ना कहीं हीटिंग देखने को मिल रही है। लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा कि qualcomm Snapdragon में आपको बेकार Processor देखने को मिलता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एग्जैक्टली बात की जाए तो यहाँ पे qualcomm वाले भी अच्छे Processor बनाते हैं। जैसे बात की जाए Snapdragon 695, 778G, ये कुछ अच्छे चिपसेट है जो qualcomm की तरफ से देखने को मिलता है और देखा तो अपने प्राइस में काफी स्टेबल परफॉर्मेंस देते हैं। लेकिन हाँ, जहां पीक परफॉर्मेंस की बारी आती है, जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट की बारी आती है ना, वहां पे इस बार थोड़ा सा मात खाता हुआ दिख रहा है qualcomm Snapdragon। देखते हैं फ्यूचर में qualcomm Snapdragon वाले कुछ नए Processors को लेकर कुछ इंटरेस्टिंग चीजें करें तो वो एक काफी एक अच्छी चीज होगी। अदरवाइज MediaTek इस गेम में बहुत तेजी से आगे निकल रहा है। अरे वो छोड़ो यार, इस साल यूनिसोक ने भी काफी अच्छा काम कर रही है, वो अपने 5G chips निकालने वाली है। उसने पिछले साल काफी अच्छे बजट के अंदर Processor निकाल के कुछ अच्छे Processor इधर डिलीवर करे। कहानी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग चल रही है। exynos अपने तरफ से लगी हुई है, qualcomm Snapdragon का भी कुछ ना कुछ हो रहा है, और MediaTek वाले यहाँ पे काम कर रहे हैं, और यूनिसोक भी। यानी कि चिप शॉर्टेज होने के बावजूद भी कहानी फ्यूचर की काफी ज्यादा जबरदस्त है। और लग रहा है कि जो चिप के अंदर जो वॉर होती है ना, जिसे हम chips वॉर कह सकते हैं, वो यहाँ पे काफी ज्यादा तेजी से बदल रही है। बाय द वे, आप लोग क्या लगता है क्या MediaTek सच में गेम बदल रही है और क्या सच में विन हो रही है इस कंपटीशन के अंदर? ये बात आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हो। या फिर आप लोग को लगता है कि qualcomm Snapdragon आगे निकल जाएगी, तो ये बात भी नीचे कमेंट में बताना आगे मत भूलना। वीडियो पसंद है लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.